नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। जैसा कि आप जानते हैं, इस वक्त हम सॉल्व कर रहे हैं letusc बुक की Chapter 6 की प्रॉब्लम्स, और आज हम सॉल्व करेंगे इसी सीरीज़ में Chapter 6 की प्रॉब्लम के। इसमें हमें Ramanujan number निकालने हैं। तो Ramanujan number क्या होते हैं कि अगर कोई भी नंबर किन्हीं दो नंबरों का, सपोज x और y दो नंबर हैं, और ये जो हमारा नंबर है इन दोनों नंबरों का क्यूब है, और ऐसे two x and y exist करते हैं, तो हम उस नंबर को कहेंगे Ramanujan number. ठीक है। So for example suppose let us say कि, अ, a is equal to x का क्यूब प्लस y का cube. Okay, so our a will be called a Ramanujan number if there exist at least more than one x and y, such as x and y. ठीक, तो उसे हम कहेंगे Ramanujan number. तो चलिए इसका solution देख लेते हैं। तो हम ट्राई करेंगे 30,000 से छोटे जितने भी Ramanujan number हैं उनको प्रिंट करने का। ठीक है, तो सबसे पहले हमने एक फॉर लूप लिया है और ये लूप हमारा चलेगा 30,000 टाइम्स, क्योंकि हम 30,000 से छोटे सारे नंबर प्रिंट करवाना चाहते हैं। और जब भी कोई हमें Ramanujan number मिलेगा तो हम उसको यहाँ पे प्रिंट करवा देंगे। ठीक है, अब सबसे पहले देखिए हमने काउंट लिया और काउंट को हमने 0 से इनिशियलाइज कर दिया। उसके बाद हमने फॉर लूप लिया। इस फॉर लूप में हमने x की वैल्यू शुरू करी 1 से, और कब तक शुरू, कब तक हम गए, जब तक x का क्यूब हमारा i से छोटा नहीं है तब तक हम चलते गए, क्योंकि अगर x का क्यूब ही हमारा i से बड़ा हो गया तो यानी कि y तो फिर एग्जिस्ट ही नहीं करता है ना। आप i is equal to i must be x cube plus y cube, और ऐसे दो x and y होने चाहिए। तो x की वैल्यू, अगर x cube की वैल्यू i से बड़ी हो गई तो फिर तो हमारा y एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, क्योंकि नहीं तो x cube plus y cube i के इक्वल कैसे होगा। तो इसलिए हमने कंडीशन ये रखी कि x की वैल्यू तब तक बढ़ती जाएगी जब तक x क्यूब जो है y से छोटा है। तो अब हमने एक x को ले लिया, अब हमें उस x के करस्पॉन्डिंग ऐसा y ढूंढना है कि x cube plus y cube की वैल्यू i से छोटी हो, है ना, और y की वैल्यू x से शुरू होगी। और फाइनली अगर x cube plus y cube हमारा i के इक्वल है तो हमें एक ऐसा एक्स एंड वाई की वैल्यू मिल गई है जो कि जिनका क्यूब बराबर है हमारा आई का, तो हमने काउंट की वैल्यू तुरंत बढ़ा दी। तो पहले हमने काउंट की वैल्यू ज़ीरो थी, अब हमने काउंट की वैल्यू एक बढ़ा दी, तो काउंट की वैल्यू वन हो जाएगी। और इसी तरह हमारे एक्स और वाई की वैल्यूज चेंज होती जाएंगी, चेंज होती जाएंगी, और जितनी बार भी हमें कोई ऐसी एक्स और वाई की वैल्यू मिल जाएगी कि x cube plus y cube हमारा आई के इक्वल है, तो हम काउंट बढ़ाते जाएंगे। और फाइनली जब हम इन दोनों लूप से बाहर आएंगे तो हर एक आई के लिए, हर एक आई के लिए ये दोनों लूप चले, ये एक्स और वाई की वैल्यू। और फाइनली जब हम लाइन नंबर 23 के बाद, जब हम लाइन नंबर 24 में इस लूप से बाहर, इन दोनों लूप से बाहर आए, तो हम चेक करेंगे कि क्या हमारा काउंट टू है या नहीं है। अगर हमारा काउंट टू है तो इसका मतलब हमें इस पर्टिकुलर आई के लिए ऐसी दो एक्स और वाई की वैल्यू मिली हैं जिनका x cube plus y cube i के इक्वल होता है। तो अगर हमारा काउंट टू है तो हम उस आई को प्रिंट करवा देंगे क्योंकि ये हमारे Ramanujan number है। और इसको एग्जीक्यूट करने पे आप देख सकते हैं कि हमें अपने सारे चार Ramanujan number हमें मिले हैं जो कि थर्टी थाउजेंड से छोटे हैं। आशा करता हूँ आपको ये प्रॉब्लम समझ में आई होगी। ये थोड़ी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम थी। अगर आपको इस समझने में कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं इसको और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा। बने रहिए मेरे साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इनको लाइक करिए, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर की नेक्स्ट प्रॉब्लम के solution के साथ। धन्यवाद।